आज जिल्ला दिगरी काईश्ट प्राइश्ट प्राइश्ट आज उपस्तित होने का कारण यह है कि केंद्र सरकार नया मंत्री नयालय जो डिवीजन है 15 साल तक ही नोट्री जो है वकिल कर सकता उसके बाद रिनियोल होंगा नहीं यह प्रस्ताव सदन में रखने वाले उसके आगेंस में सब नोट्री वकिल भारत में से होने रिप्रेजें निवेदन मंगाया है और उस कानून पास होना नहीं इसके लिए हमने माननिय जिल्ला अधिकरी साब इनको रिप्रेजेंटेशन दिये उन्होंने आश्वाशन दिये कि यह हम तुरंत ही न्याय मंत्री रिजुजी साब को उनको बेजेंगे और आपकी जो मागनी है वहा तक पोज गई तो उसकी वए से हम आज सब लोग या हजर हुए और हम जो कुछ नियाय मंत्री साब सेंट्रल के जो रिजुलिशन पास करने जा रहे है उनको हम सब नूटरी विरोध करते है और आगे जाके तभी यह आमेंडमेंट पास हो गया तो हम आगला अनिदोलन जरूर प्रदेश प्रदेश प्रवक्ता हूँ आज हमने जो किंदर सरकार ने बिल लाया है जो 15 साल के बाद रिलीवल नहीं मिलेगा उसका जो जबाब थे जो उन्होंने देज भर से जो वकील होगा और जो भी कुछ परमेंट है को करने के लिए उन्होंने आवहान किया था वो उ कि तरफ से हमने जिला जरीकरी कलिकरस अबको निवदन देया कि हमारा अपजुक्ष ने उसमें जो 15 साल के लिए हमार को नोट्री का लेसं दिया जा रहा है यूसके बा עई में अगर हमारा एसके बाद में प्रेक्टिस कंपा सकती कि धो या तो यह साल तक कर hazır क會 आbar नहीं कि ओसके बज़े से जो हैसिनेर वकील लोगों पे अन्या हो रहा है उसके विरोभ में हमने ये निवेदन की मांगनी तोरी नहीं होती तो आपका अगला स्टेट च्या रहेगा? कि हम तो अगला स्टेप ऐसा रहेंगा कि नूट्रियास्टों मारास्ट गौवा के तरब से हम लोग लंबा अंदलों चेड़ेंगे यह हमारी अगला कदम अमार रहेगा कि माम बुली श्राब लोगा मेरा अडोकेट चंतर रहा वनकीडि नूट्री असुशन आप मारास्ट गौवा का मारास्ट प्रदिश प्रवक्ता आपके साथ में जो है अटूकेट संद्धा पड़ेंगे तो अटूकेट आरेजगाए कि हुआ हुआ है झाल झाल